ओम सिरी गनेशाय नमा दोस्तो एश्टू समाधान यूट्योब चैनल में आपका हार दिक स्वागत हैं दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 25 अपरेल सौंबार की रासी फल के बारे में कीह दिन उम राशी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिश और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपोन जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर मना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल लोग सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंश सके चलि दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा कुम्ब राशी वालों के लिए सौंबार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजटिव रहने वाला हैं दोस्तो परिवार से आज अच्छे संबंद होने की संभावना बन रही है गहरी लुचेत्रों में आज आपको विकास देखने को मिल सकता है तता घर परिवार में सब के साथ आपसी समंजस बहतर होने की संभावना बन रही है आपके दुआरा किये गए कारों से आज आपको अच्छी सफलता तता परिवार में आपका सम्मान प्राप्त हो सकता है आज आप सब के प्रती आस्था रखने के साथ साथ सब का सयोग करने की कोशिस करें दोस्तों साथ साथ आज आप बहार की गति विदियों पर अपना ध्यान अधिक केंद रित करें तथा आयोजनाबत तरीके से अपने कारों को संपन करें आपको अपने प्रेतनों में सफलता अच्छी प्राप्थ होगी तथा आये के साधन भी आपके लिए काफी मजबूत होगी प्रॉपर्टी संबंदित किसी प्रिकार का कार्य करने के लिए आज का दिन उत्तम है घर के रकरखाव संबंदित आज सौपिंग भी हो सकती है आज कल आप अपनी दिन चरिया में जो परिवर्टन ला रहे हैं उससे आपके स्वास्त तथा पर्सनल्टी में बहुत अच्छा सुधार आएगा घर के नवीनी करण या सुधार जैसी योजनाएं आज बनेंगी आज किसी वास्तु विद के साथ अवस्य विचार विमर्स करें साथी प्रते कार्य को करने से पहले बजट बनाना आपके लिए अतियावशक है आज दूसरों के काम में अधिक ध्यान देने के अपेक्छा अपने व्यक्तिकत कारों पर अधिक ध्यान केंद्रित करें बच्चों की तरफ से चली आ रही समस्या का आज हल मिलने से राहत भरी इस्तिती रहेगी धर्म कर्म तथा समाज से भी संस्थाओं में आज आपकी विसेश रूची रहेगी इसकी वज़े से आप सम्मानित भी होंगे विध्यारतियों को भी पिछले कुछ समय से चली आरे परिसानियों से राहत मिलेगी बुजरुगों का सम्मान वे आदर आप अवश्य बना कर रखें उनका आशिरवाद वे शयोग आपके लिए भग्य उदे का निर्मान करेगा घर में कोई धर्मिक कार रहे आज संपन हो सकता है जिससे घर में शकारतमक उर्जा का वास होगा दोस्तों बात कर लेते हैं आज आप के लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तों आज जादा से जादा विवादों से दूर रहने का आप प्रYतन करें सावधानी रखते हुए किसी भी कार रेको करें अपने आप पर भरोसा करते हुए आर्थिक लेंदेन में सावधानी रखें कभी कभी आपकी लापरभाई की वज़े से कुछ उपलब्दियां हाथ से निकल सकती है जिसकी वज़े से सुभाब में भी एकरण ही गुस्सा वे चिर्चना पन रह सकता है अपना आत्मविश्वास उर्जा बनाकर रखना जरूरी है साथे साथ विध्यार्तियों का भी ध्यान अपनी पढ़ाई पर केंदरित नहीं हो पाएगा जिसकी वज़े से दिक्कतें आ सकती है कोई पुरानी नकार अत्मक बात दोबारा उठने से नजदी की रिस्तिदारों के साथ संबंद खराब होने की आशंका भी आज लग रही है दोस्तो अपने संब्मान की देखवाल आप श्वैम करें चोरी होने अत्वा खोने की संभवना आज लग रही है प्रॉपर्टी के चक्कर में किसी नजदी की रिस्तिदार अत्वा भाई के साथ कोई कहा सुनी होने की भी आज आसंका है थोड़ा सावधान रहें साथी साथ कोई भी उपलबदी आज मिलने पर तुरंती ही उस कार्रे को करें जादा सोच विचार करने से समय हाथ से निकल सकता है साथी किसी अंजान व्यक्ति की बातों में आकर आज आप अपना नुकसान कर सकते हैं थोड़ा सावध्यान रहें दोस्तो ध्यान रहें कि आज घर्चों की भी अधिकता रहेगी साथी साथ किसी पडोसी के साथ ही इसी बात को लेकर कहा सुनी भी हो सकती है करूद की अपेक्छा सांती पूर्ण तरीके से मामला सुल जाएं दोस्तो स्वयभाब में धहरें वे नर्मी बनाकर आप रखें जल्दबाजी आपके और आपके परिवार के लिए नुकसान दायक सावित हो सकती है जिससे घर का माहूल भी नकारात्मक हो सकता है थोड़ा सावधान रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ कैसे रहने वाली है दोस्तो आज प्रेम संबंदों को लेकर कुछ नया माहूल आपको देखने को मिल सकता है दोस्तो साथी साथ आपके कारों में जीवन साथी का सयोग आपके लिए लाबदायक रहेगा तथा आपके संबंदों में मधूरता रहेगी घर का वातावरन संतुलित बनाए रखने के लिए आपको अपने वैवार में संतुलन बनाकर रखना अतियावशक है दोस्तो वैवायत जीवन आज शुक में रहेगा प्रेम संबंदों को मर्यादित बनाकर रखना अतियावशक है दोस्तो साथिसाथ विस्तता के बाबजूद कुछ समय परिवार वालों के साथ मनोरंजन वे आमोद प्रमोद में व्यतित करें इस से सभी को प्रसंदता मिलेगी दोस्तो बात कर लेते हैं अज आपका वेवशाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो कारे छित्र में आज आपको सफलता मिलेगी और कारोबार विस्तार की आज आप नई योजनाएं बनाएंगे प्रॉपर्टी में भी आज आप निवेस कर सकते हैं जो भविश्य के लिए आपके लिए काफी लाबदायक रहेगा दोस्तो साति सात कारे छित्र में सहयोगियों और कर्मचारियों पर अधिक विश्वास ना करके सभी निर्णे आप स्वैम ही लें क्योंकि किसी अन्य की सला आपके लिए नुकसान का कारण बन सकती है ववश्यक छित्र में सभी काम आज सुचारों रूप से चलते रहेंगे जिसकी वज़े से आप अपने लिए कुछ समय भी निकाल पाएंगे साति सात नोकरी पेसा वाले व्यक्तियों का भी आज कोई टारगेट हांसिल हो सकता है जिसकी वज़े से आपका बॉस या उच अधिकारी आपके लिए कुछ उपलबदियां प्रदान कर सकते हैं जिसकी वज़े से आपका मन बहुती प्रसन रहेगा विद्ध्यार्टियों के लिए भी समय आज का बहुती अच्छा रहेगा दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्थ कैसा रहने वाला है दोस्तों आज स्वास्थ को लेकर आपके लिए इस्तितियां काफी सामाने रहने वाली हैं आज किसी तरह की कोई स्वास्थ सम्मंदित समस्या उत्पन होने की कोई संभावना नहीं है आज आपका स्वास् आप रोजाना योग करें वयाम करें सुवस्त रहें दोस्तों बात कर लेते हैं आज आप के लिए विशेश उपाई क्या हैं दोस्तों आज आप इश्ञान आजी से निर्वत्र होने के बाद भगवान शिव के मंत्र ओम नामस शिवाएं मंत्र का जाप करते हुए बहुत जल्द प्रशन होकर आपकी समस्त कष्टों को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परिशानिया चल रही हैं समस्त परिशानियों कंत करेंगे और आपको ऐसा करने से सीगर ही सुब फलो की प्राप्ती होंगी और आपकी समस्त मनों का आपने भगवान को वश्य करें को वश्य ही विशेस लाब प्राप्त होगा दोस्तों भगवान भुलेनाथ का सिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट स्बोक्स में जै भुलेना तवस्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद